आज की इस वीडियो में हम देखेंगे d.el.ed फर्स्ट ईयर का question paper जो कि है Education and Society का। इससे पहले हम चाइल्ड डेवलपमेंट का question paper देख चुके हैं जिसका कोर्स कोड 101 था। तो अभी 102 अभी पेपर मैं पहले ही बता दूं कि ये जो एग्जाम्स है ये इंटरनल examination है 2022 2022, ठीक है। ये बिल्कुल ही लेटेस्ट है, ये बिल्कुल भी फ्रॉड नहीं है। ये एग्ज़ाम हो रहे हैं, ऑनलाइन एग्ज़ाम्स हो रहे हैं इस टाइम पे, जो फर्स्ट ईयर वाले बच्चे थे उनका, क्योंकि रिजल्ट तो तैयार करना ही पड़ेगा ना फर्स्ट ईयर का, तो ये इंटरनल एग्ज़ाम्स हो रहे हैं और मे बी इन्हीं के बेसिस पर उनको आगे प्रमोट कर दिया जाएगा। तो आप यहाँ से question paper देख लें, बिल्कुल ये ऐसा ही पैटर्न आता है एग्ज़ाम का जैसा कि यहाँ पर दिया गया है। अभी आप देखेंगे इसको, अगर इंस्ट्रक्शंस देखेंगे तो जैसा चाइल्ड डेवलपमेंट का पेपर था बिल्कुल इसमें भी वैसा ही है। इसमें भी भाग एक और भाग दो है। भाग एक में दस अंक के पाँच प्रश्न हैं यानी पचास नंबर हो गए, और भाग दो में पाँच पाँच अंक के पाँच प्रश्न हैं यानी पच्चीस अंक हो गए। टोटल हो गए आपके पिछहत्तर, और पच्चीस नंबर के आपके जो हैं फाइल्स वगैरह जो भी बनती है कॉलेजेस में वो। तो सेवेंटी फाइव marks का ये आपका पेपर आता है। जैसा कि चाइल्ड डेवलपमेंट में था बिल्कुल सेम यहाँ पर भी वैसा ही है, बस क्वेश्चंस देख लें कि किस तरीके से आते हैं और सिलेबस में से कौन-कौन से टॉपिक जो हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे यहाँ पर आया हुआ है शिक्षा से आप क्या समझते हैं, तो आपको तीन प्लस सेवन का रेशियो बन रहा है यहाँ पर। तो आपको जो है शिक्षा से आप क्या समझते हैं इसको आपको तीन नंबर का करना है, यानी कम से कम डेढ़ पेज, ठीक है। उसके बाद शिक्षा की प्रकृति का वर्णन करो और यह भी चर्चा करो कि शिक्षा और समाज परस्पर संबंधित कैसे हैं, तो इन दोनों को आपको सेवन marks में करना है। तो इसका भी आप दो दो पेज ले जाएंगे तो आपका ऑल ओवर हो जाएगा चार या पाँच पेजेस। तो चार पाँच पेज में आपको दस नंबर का क्वेश्चन तो करना ही होगा, क्योंकि 600 शब्दों की समय सीमा आपको 600 शब्दों की आपको सीमा दी गई है, ठीक है ना। तो अगर आप काउंटिंग भी करते हैं तो जो ए फोर साइज की शीट होती है, मैं पहले भी बता चुकी हूँ, अगर आपको पाँच नंबर का क्वेश्चन करना है तो दो से तीन पेज, और अगर आपको दस नंबर का क्वेश्चन करना है तो चार से पाँच पेज। और हाँ, ज़्यादा भरने की कोशिश ना करें क्योंकि भरने के ज़्यादा marks नहीं मिलते। आप सिर्फ टू द पॉइंट आपके आंसर्स कीजिए। और मैं तो ये कहूँगी, अगर tips के तौर पर बताना चाहूँ तो आप जो है अपने, अगर आपको आंसर आता है या फिर आपने बना रखा है अपने माइंड में, तो जो आंसर्स ए पॉइंट होते हैं ना, उस पॉइंट को आप लिख लीजिए, ठीक है। हो सकता है बाद में आपको टाइम ना मिले, क्योंकि सच में बिल्कुल भी टाइम आपको नहीं मिलेगा कि आप छः छः पेज भरो दस नंबर में। अगर आप ऐसा करोगे आपके सारे क्वेश्चन छूट जाएंगे।
तो आप क्या करें कि पॉइंट्स में आंसर करें, पहले पॉइंट को लिखो, उसको हाईलाइट करो, थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दो। अगर लास्ट में छूट भी जाता है आपका पेपर तो एटलीस्ट आपने पॉइंट लिखे होंगे जिसके बेसिस पे आपको नंबर मिल जाएंगे। तो ज़्यादा पैराग्राफ्स लिखने से बचें और पॉइंट वाइज आंसर करें। रही बात परिभाषा वगैरह की, तो वो तो आपको पैसेज में ही लिखना पड़ेगा, पैराग्राफ में ही लिखना पड़ेगा। और हाँ, डेफिनेशंस वगैरह ज़रूर लिखें, याद करें, एक दो डेफिनेशन याद कर लें, उसको ब्लैक पेन से हाईलाइट करके लिखें। इससे आपका आंसर और भी अट्रैक्टिव होता है। क्योंकि देखिए, लिखता तो हर बच्चा है, हर बच्चा लिखता है, इतना मुश्किल नहीं होता पेपर, सभी बच्चे बना बना कर लिखते हैं, लेकिन किसका आंसर अट्रैक्टिव है और टू द पॉइंट है, ये ज़्यादा मायने रखता है। तो ये क्वेश्चन वन था, इसके साथ हमें कोई भी ऑप्शन नहीं मिला था अथवा करके। अभी ऑप्शन टू में आपका आ गया प्रारंभिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण, है ना, ये क्या होता है आप इसको एक्सप्लेन कर दें पहले एक पेज में। फिर शिक्षा का अधिकार अधिनियम जो 2009 का था, इसके गुणात्मक और मात्रात्मक पहलू, इन दोनों को दो दो पेजेस में करें, टोटल आपके पांच पेज हो गए, दस नंबर का क्वेश्चन हो गया। और ये जो गुणात्मक और मात्रात्मक पहलू हैं, इन्हें आप बिल्कुल पॉइंट वाइज करेंगे। हो सकता है आप थोड़ा सा गुणात्मक पहलू को थोड़ा सा दो चार लाइन में एक्सप्लेन कर दें कि गुणात्मक पहलू क्या होता है, जिसमें हम गुणों की बात करेंगे ना कि संख्याओं की, इस तरीके से। और फिर पॉइंट्स लिखकर अपना आंसर तैयार करें दो पेजेस में। दो पेज में आपके दस पॉइंट आ जाएंगे, पाँच पाँच पॉइंट करके अगर आप इसको डिवाइड करते हैं तो। तो ये क्वेश्चन टू हो गया, इसमें भी आपके पास कोई ऑप्शन नहीं था। अभी क्वेश्चन नंबर थ्री भी आपके पास आया है, जहां पर भी आपके पास कोई अथवा करके क्वेश्चन नहीं है, तो आप इस पर मत रहिएगा कि आप जो है दो में से कोई एक ही टॉपिक तैयार करके जाएं पेपर में कि हाँ ये नहीं तो ये कर लेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि अथवा करके बहुत ही कम क्वेश्चन आते हैं, एक दो ही आते हैं। इसलिए आपको पूरा का पूरा सिलेबस और हर एक टॉपिक इतना तो पढ़ के जाना है कि कुछ ना कुछ लिख के आना है, क्योंकि छोड़ने के नंबर नहीं है। तीसरा जो क्वेश्चन है, समावेशन को बढ़ावा देने में शिक्षक की क्या भूमिका है और आप जो भी समावेश कर रहे हैं उनमें शामिल होने के प्रचार के लिए आप अपनी कक्षा के लिए क्या रणनीति देखते हैं, मतलब आप अपनी क्लास में जो है समा समावेशन कैसे करेंगे, हर बच्चे को बराबर का अधिकार, समानता का व्यवहार करके, ग्रुप में काम करवा के, तो ये सब आपको तीन चार पेजेस में करना होगा, काफ़ी आंसर बड़ा हो जाएगा इसका। क्वेश्चन नंबर फोर में भी आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, करना ही करना है, मस्ट है। राष्ट्रीय विकास के लिए शिक्षा के लिए मुख्य सिफारिशें क्या क्या थी वो आपको बतानी है। क्वेश्चन नंबर पाँच जो है वो है पंचायती राज व्यवस्था के विभिन्न स्तरों की व्याख्या कीजिए और स्कूल शिक्षा के विकेंद्रीकरण की दिशा में पंचायती राज व्यवस्था की क्या भूमिका है इसका वर्णन कीजिए। तो पाँच पाँच नंबर में आपको ये दोनों क्वेश्चन कर देने होंगे, तो आपका टोटल दस नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा। तो ये आपके पांच क्वेश्चन थे दस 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 नंबर के। अब पार्ट टू में आ जाइए, बिल्कुल चाइल्ड डेवलपमेंट की तरह ही है। यहाँ पे छठा क्वेश्चन आ गया आपके पास, प्राथमिक स्तर पर बच्चों के नामांकन ना होने के क्या कारण हैं और इन समस्याओं को दूर कैसे किया जाए। तो ये दो क्वेश्चन हैं, दोनों ढाई ढाई नंबर के हैं आपके पास, तो आप डेढ़ डेढ़ पेज करेंगे तो आपके तीन पेजेस हो जाएंगे, पाँच नंबर के लिए इनफ है ये।
ज़्यादा पाँच नंबर में ना घुसे, दस नंबर के क्वेश्चंस को पॉइंट वाइज आंसर गेन करने की कोशिश करें। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन जो है आपके पास आया, भारत में शिक्षा के संबंध में संवैधानिक प्रावधान क्या क्या हैं। मतलब जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें एजुकेशन से रिलेटेड कौन कौन सी धाराएं, कौन कौन से अनुच्छेद हैं, उनकी व्याख्या करनी है। पाँच नंबर का है, आप दो तीन पेज भर दीजिए, जितने भी आपको धाराएं पता हैं वो लिख दीजिए। अगर धारा नहीं भी पता लेकिन आपको पता है कि हाँ हमें शिक्षा का अधिकार है, बच्चों को जो है छः से चौदह साल के बच्चों को फ्री एजुकेशन मिलता है, तो ये सारी बातें आप यहाँ पर लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर एट है, आप देखेंगे यहाँ पे एक भी क्वेश्चन अभी अभी तक अथवा का नहीं आया, इसलिए आपको कोई भी टॉपिक छोड़ के पेपर में नहीं जाना है, पूरा सिलेबस पढ़ के जाना है। एनपीई उन्नीस सौ छियासी की पांच बुनियादी विशेषताओं का वर्णन कीजिए। क्या ये विशेषताएं प्राथमिक शिक्षा के लिए वर्तमान भारतीय प्रणाली का अनुसरण कर रही हैं या नहीं, ये भी आपको बताना है। मतलब उन्नीस सौ छियासी में जो हमारी एनपीई आई थी, नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन, उसमें क्या-क्या बातें रखी गई थी और क्या वो बातें आज भी फॉलो हो रही हैं या नहीं, तो ये आपको तीन प्लस दो में आपका आंसर बनाना है। नौवां क्वेश्चन है, हाँ जी, इसमें शॉर्ट नोट जरूर आता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, हर बार आपको यहाँ पे शॉर्ट नोट जरूर मिल जाएगा और यहाँ पर भी आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, दोनों ये दोनों करने हैं। पहली पीढ़ी के शिक्षार्थी कौन होते हैं ये बताना है और समावेशी कक्षा क्या होती है ये बताना है। तो कम से कम एक एक पेज तो आपको इनका भरना ही होगा, ढाई ढाई नंबर का क्वेश्चन है तो। आगे चलते हैं, लास्ट क्वेश्चन है, कहीं भी अथवा का कोई क्वेश्चन नहीं आया, यानी दस के दस क्वेश्चन करने हैं आपको पेपर में। भारत में प्रारंभिक शिक्षा के समावेश को बढ़ावा देने के लिए सरकार के प्रयासों की चर्चा कीजिए। सरकार ने कौन-कौन सी नीतियां अब तक चलाई हैं, क्या-क्या काम कर रही हैं, लाडली योजना लेकर आई सरकार, मतलब शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए, महिला शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए और प्राथमिक शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए क्या-क्या काम कर रही है या किए हैं, वो सब आपको यहाँ पे बताना है। तो ये आपका जो question paper था एजुकेशन एंड सोसाइटी का, और आपने देखा यहाँ पे भी अथवा का क्वेश्चन नहीं था, आपको पूरा सिलेबस पढ़ना है, आपको marks के अकॉर्डिंग ही आंसर करने हैं, आपको फालतू की चीज़ें नहीं लिखनी है। आपके पास टाइम बिल्कुल नहीं होता है कि आप पैराग्राफ में काम करें, बिल्कुल भी टाइम नहीं होता वहाँ पे। आप जब question paper लेकर बैठेंगे पेपर में तो ये चीज़ आपको खुद ही समझ में आएगी। चलिए आगे मिलते हैं नेक्स्ट question paper में, जल्दी ही लेकर आऊँगी यहाँ पर एजुकेशन, एजुकेशनल टेक्नोलॉजी का, हाँ जी, जो कि पचास नंबर का question paper आता है।